करण कारक तृतीया विभक्ति। करण कारक होता है कि जिस साधन के द्वारा कार्य किया जाए वह करण कारक होता है और इसमें तृतीया विभक्ति होती है। इसका चिन्ह होता है, विभक्ति चिन्ह होता है से द्वारा, जिसके द्वारा हम काम करते हैं वह तृतीया विभक्ति होती है। जैसे छात्रः कलमेन लिखति, छात्र कलम से लिखता है, है ना। बालिका हस्तेन खादति, बालिका हाथ से खाती है। बालकाः कंदुकेन क्रीडन्ति, बालक गेंद के साथ या गेंद से खेलते हैं। जनकः वायुयानेन गच्छति, जनक यानी पिताजी हवाई जहाज से जाते हैं। यूयम क्रीडनकैः खेलथ, यूयम यानी तुम सब, क्रीडन का, क्रीडन का होता है खिलौने, तो खिलौने के साथ खेलते हो। पर्यटकाः तत्र गच्छन्ति, पर्यटका होता है भ्रमण करने वाला, पर्यटक टूरिस्ट जिसको बोलते हैं अंग्रेजी में, आंग्ल भाषा में। तो पर्यटक नौका, नौका होता है नाव, नौका से, नौका के द्वारा तत्र गच्छन्ति वहां जाते हैं। गजाः पादैः चलन्ति, गजा मतलब होता है हाथी, हाथी क्या करते हैं? पैदल, है ना, पैर, पैरों से चलते हैं। नराः पदाभ्याम चलन्ति, मनुष्य पदाभ्याम यानी कि दोनों पैरों से चलते हैं। तो मनुष्य के पास दो पैर होता है इसीलिए पदाभ्याम हो गया। और गजा है ना, पाद ही यानी बहुवचन, तो बहुवचन हो गया क्योंकि उसके चार पैर होते हैं इसलिए बहुवचन में पाद ही शब्द का प्रयोग हुआ। यहाँ पे एक चीज देखना है, जिस साधन के द्वारा, हस्तेन हाथ से, तो इसमें क्या है, जो इंस्ट्रूमेंट होगा, जो कुछ होगा वह क्या होगा, हाथ से जुड़ा होगा। वह छात्र कलम से लिखता है तो कलम हाथ में ही होगा। यूयम क्रीडन कई खेलत, गेंद के साथ, तो गेंद के साथ जब हम खेलते हैं तो क्रीडन कई होता है। तो इस तरह से जो शब्द है वह करण कारक के अंतर्गत आता है और करण कारक में इसका प्रयोग करते हैं। इसका जो विभक्ति चिन्ह है के द्वारा इत्यादि, यानी से द्वारा।
सर्वे कर्णाभ्याम शृण्वन्ति। सभी क्या करते हैं? कर्णाभ्याम मतलब दोनों कानों से सुनते हैं। वयम नेत्राभ्याम पश्यामः। हम सब दोनों आँखों से देखते हैं। नेत्राभ्याम हो गया। ते पुष्प ही स्वागतम कुरुतः। ते मतलब वे सब, है ना, फूल से, फूलों से स्वागत करते हैं। मालाकारा वाटिकाभ्याम फलानि आनयति। मालाकार होता है माली, है ना, जो फूल की माला बनाते हैं, फूल बेचते हैं, फूल लगाते हैं, वो होता है मालाकार। वाटिकाभ्याम मतलब वाटिका से, बगीचे से फलानि आनयति, फल लाते हैं। पिता दूरभाष यंत्रेण वार्तालापम करोति। दूरभाष यंत्र क्या होता है पता है? हम्म दूर से भाषण देना, वह यंत्र मोबाइल आज के जमाने में है ना, प्रायः मोबाइल बहुत जरूरी चीज है। तो कहता है पिताजी दूरभाष यंत्रेण यानी मोबाइल से वार्तालापम करोति, बातचीत करते हैं। जना विमानेन दूरम गच्छन्ति। लोग विमान से, विमान मतलब वायुयान, वायुयान से दूर जाते हैं। किशोराः संगणकेन अपि वार्तालापम कुर्वन्ति। किशोराः, किशोर जो होता है यानी बच्चे, संगणक, संगणक क्या नाम है, किसका नाम है पता है? संगणक जो है वह कंप्यूटर जो हम बोलते हैं उसका संस्कृत में नाम संगणक है। तो किशोराः संगणकेन अपि वार्तालापम कुर्वन्ति। बच्चे संगणक यानी कंप्यूटर से भी बातचीत करते हैं। अब कंप्यूटर से क्या बातचीत करें, कंप्यूटर पर बोलना, कहना, है ना, बहुत सारी चीजें हैं जो उसके साथ होते हैं। तो कंप्यूटर से, संगणक से बातचीत करते हैं। पिता पुत्रेण सह उद्यानम गच्छति। पिता पुत्र के साथ बगीचे में जाते हैं, बगीचे जाते हैं। जना विद्या नम्रा भवन्ति। लोग विद्या से नम्र होते हैं, विनम्र होते हैं, ये चीज इसमें है। तो ये हुआ इसका अनुवाद। इसमें विशेष दिया हुआ है सह शब्द के योग में तृतीया विभक्ति होती है। तो जिसके साथ हम जाते हैं उसमें तृतीया विभक्ति होती है। यहाँ पर भी जनकेन सह दिया हुआ था, पुत्रेन सह, तो उसमें तृतीया विभक्ति हो गया। अब अभ्यास हो गया।
इसमें है एक पदेन उत्तरत। छात्राः केन लिखति तो केन तो कलमेन किससे, बच्चे किससे लिखते हैं तो कलमेन। जना केन दूरम गच्छन्ति, किसके द्वारा, किससे दूर जाते हैं तो वायुयानेन या यानेन भी लिख सकते हैं। वयम काभ्याम पश्यामः, वयम नेत्राभ्याम पश्यामः। बालिका केन खादति, बालिका हस्तेन खादति। इस तरह से इसका क्या हो गया, एक पद में उत्तर हो गया। उसके बाद है उचित पद से रिक्त स्थान, दो ऑप्शन है, उन दोनों ऑप्शन में हमें क्या करना है, एक में टिक लगाना है। तो वयम डैश वदाम, मुखेन और मुख, मुखे है तो मुखेन वदाम। बालका कंदुकेन क्रीडन्ति, नराः पदाभ्याम चलन्ति, कृषिकाः जलेन क्षेत्राणि सिंचति, सर्वे जनाः नेत्राभ्याम पश्यन्ति, ये हो जाएगा। अब है भाषा बोधन। भाषा बोधन में कंदुकेन अर्थ शब्दार्थ है तो क्या हो जाएगा, कंदुकेन गेंद से, पुष्प ही है ना फूलों से, कर्णाभ्याम दो कानों से, दूरभाष यंत्रेन टेलीफोन से, विमानेन हवाई जहाज से। अब है हिंदी से संस्कृत अनुवाद। वह कलम से लिखते हैं तो सह कलमेन लिखति। बच्चा खिलौनों से खेलता है तो बालका क्रीडन के ही क्रीडंती। तो खिलौने का क्या होता है, क्रीडन का, क्रीडन का तो उसमें तृतीया लगाएँगे तो क्रीडन कई है ना क्रीडंती। के साथ रहता तो सह लिख देते, लेकिन के साथ तो है नहीं, इसीलिए क्रीडन के होगा। सूर्य से प्रकाश होता है तो सूर्येन प्रकाश भवति, है ना। वे सब मित्र के साथ खेलते हैं, ते मित्रेण सह क्रीडंती। अब यहाँ पे देखो सह आ गया, तो इसीलिए मित्र सह में भी मैंने अभी बताया था कि सह साकम समम योगे तृतीया स्यात्, तो सह शब्द के योग में तृतीया विभक्ति होती है। यह यहाँ पे सह शब्द आया, इसलिए मित्र के तृतीया में मित्रेण हो गया। मित्रों के साथ होता बहुवचन तो मित्र ही करते, मित्र है एक मित्र, इसीलिए मित्रेण हो जाएगा। फिर है बालक, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन। बालकेन बालकाभ्याम बालकैः, फल का फलेन फलाभ्याम फलैः, लता का क्या होगा, लतया लताभ्याम लताभिः, कथा का कथया कथाभ्याम कथाभि। तो इस तरह से ये सारे तृतीया विभक्ति के रूप हो गए। अब हमें क्या करना है, मूल्यांकन प्रश्न है। मूल्यांकन प्रश्न में जो है किम त्वम पादपान रोपयसि, क्या तुम पौधे लगाते हो।
अब यहाँ पर प्रश्न है कि तुम लगाते हो या नहीं लगाते हो, ये नहीं देखना, हमें ये देखना है कि पौधे लगाना है, पौधे लगाना ज़रूरी है। तो हम लिखेंगे आम, और त्वम के बदले हो जाएगा अहम। अहम पादपाम रोपयामी। आम यानी हाँ मैं पौधे लगाता हूँ। अहम पादपान रोपयामी पहला हो गया, है ना। पाद पादपैः, है ना, वयम क्या करते हैं, पौधे से हम लोग क्या करते हैं?